Guys welcome back to my channel. और आज हम बनाने वाले हैं आलू गोभी मटर की सूखी सब्ज़ी बहुत ही सिंपल तरीके से, कम मसालों में। तो चलिए बनाते हैं आलू गोभी मटर। तो सबसे पहले हम यहाँ ले लेंगे एक बर्तन और इसमें हम डाल देंगे तीन से चार टेबलस्पून ऑयल और एक बड़ा प्याज कट करके। जब हमारा तेल गर्म हो जाए तब हम इसको ऐड करेंगे और प्याज को हल्का सॉफ्ट होने तक ही पकाएँगे, ज़्यादा कलर नहीं देंगे और आधा चम्मच के करीब ज़ीरा ऐड करेंगे। इसको भी अच्छे मिलाते हुए पका लेंगे। अब हम इसमें हरी मिर्च और लहसुन और अदरक को डालेंगे। लहसुन को यहाँ मैंने कट कर लिया है और ग्रेटर से अदरक को ग्रेट कर लिया है। अगर आप चाहें तो इन तीनों का पेस्ट भी यूज़ कर सकते हैं। हल्का कलर चेंज होने के बाद हम इसमें रेड चिली पाउडर डालेंगे। कश्मीरी रेड चिली पाउडर आधा चम्मच से भी कम। इसके इसकी जगह आप चिली फ्लेक्स भी यूज़ कर सकते हैं। और हम टमाटर डालेंगे चार से पाँच कट करके। एकदम ये छोटे वाले टमाटर थे तो मैंने यहाँ चार से पाँच लिए हैं, बड़े हों तो चार ले लें। और नमक डालेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग और इसको हल्का सॉफ्ट होने तक ही पकाएँगे, ज़्यादा नहीं गलाएँगे, ज़्यादा मैसी नहीं करेंगे। आग को हम मीडियम रखेंगे, ढक कर थोड़ी देर पकाएँगे। थोड़ी देर बाद ये देखिए हमारे टमाटर अच्छे से सॉफ्ट हो चुके हैं, पर ज़्यादा नहीं करेंगे, हल्का खड़े खड़े टमाटर ही रखेंगे। अब यहाँ पे हमने गोभी मटर को धो लिया था और इसको भी ऐड कर देंगे। और आलू को कट करके ये भी हमने कट करके रख लिया था धो के, इसको भी मिला लेंगे। मिलाते हुए अच्छे से पकाते हुए ये देखिए कुछ इस तरीके से हम मिला लेंगे सारी सब्जियों को मसाले में ढक कर हम मीडियम फ्लेम पे थोड़ी देर पकाएँगे जब तक हमारी सब्जी अच्छे से कुक ना हो जाए। ये देखिए हमारी गोभी काफ़ी हद तक हमारी सब्जी ने अपना जो पानी होता है वो रिलीज़ कर दिया है, पर अभी हमारी सब्जी कुक नहीं हुई है तो हम थोड़ी देर इसको और पकाएँगे एकदम लो फ्लेम पे, जब तक इसका पानी ना सूख जाए और तेल ना रिलीज़ हो जाए सब्जी का। तो ये देखिए हमारी सब्जी कुक हो चुकी है। थोड़ा मिलाते हुए हम इसको देख लेंगे। पाँच मिनट हम इसको और कुक करेंगे। ये देखिए हमारी सब्जी अच्छे से कुक हो चुकी है।
हमारी गोभी भी अच्छे से गल गई है। मैंने इसको दो मिनट के लिए और ऐसे ढक के थोड़ा पका लिया। अब हम इसमें हरा धनिया डाल लेंगे। हमारी सब्ज़ी बन चुकी है, खाने को एकदम रेडी है। और अब हम इसमें हरा धनिया डाल के मिला लेंगे और ऊपर से थोड़ा सा और हरा धनिया डालेंगे। अगर आपको पसंद है तो आप डाल लें ज़्यादा, वरना कम ही रहने दें। और ये खाने के लिए एकदम तैयार है। आप इसको किसी भी पराठे, रोटी या पूड़ी के साथ खा सकते हैं। बहुत ही सिंपल तरीके से बनी है, लेकिन खाने में बहुत टेस्टी है। अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और दोस्तों के साथ शेयर भी करें। Bye bye.